अगर आपको ड्रिम 11 या किसी और फेंटासी एप में अच्छा करना है और खूब सारे पैसे भी जीतने हैं तो आपको सबसे पहले पिच रिपोर्ट के बारे में सही से पता होना बेहद जरूरी है इसलिए अगर हम मुहाली के आईएस बिंदरा स्टेडियम के पिच रिपोर्ट की बात करें तो यह निश्चित रूप से ही एक हाई अस्कोरिंग ग्राउंड है जहाँ पर 180-190 का स्कोर आसानी से बन जाता है यहाँ पर पिछला मैच पंजाब किंग्स और के के आर के बीच खेला गया था जो बारिश के वजह से पूरा नहीं हो पाया और डकवर्थ लूइस मेथड से इसे पंजाब किंग्स ने जीता उस मैच में भी पंजाब ने 191 का स्कोर खड़ा किया था इस मैदान पर अस्पि और अलजारी जोसफ जैसे वर्ल्ड क्लास तेजगंदबाज है ऐसे में मुकाबला दिल्चस्प होने की पूरी संभावना है मुहाली के इस मैदान पर अगर रन खूब बनते हैं तो विकेट्स भी खूब गिरते हैं इसलिए इस मैच के लिए हमको अपने फेंटासी टीम मे टॉप ओडर और मिडल ओडर के बल्ले बाज के साथ तेजगंदबाजों का एक बहतरीन कॉंबिनेशन रखना होगा हम अगर पंजाब किंग्स के प्लेइंग 11 की बात करें तो यह कुछ ऐसी हो सकती है शिखर धवन प्रभ सिमरन सिंग मैथ्यू शौरट जितेश शर्मा शह प्राजर्स हैदराबाद से हार गई थी पंजाब ने इस मैच में लेग अस्पिनर मोहितराथी को शामिल किया था जिसने दो ओवर्स में 29 रंदे दिये थे अब देखना यहा है कि पंजाब किंग्स उसी के साथ कंटीनियू करते हैं या रिशी धवन की टीम में वापसी पात करें तो यह कुछ ऐसी हो सकती है रिधिमान साहा शुभमन गिल साई सुदर्शन विजे शंकर डेविड मिलर राहुल तेवतिया अभिनव मनोहर राशिद खान मुहम्मद शामी अलजारी जोसफ और यश दयाल इस प्लेइंग 11 के साथ गुजरात टैटन्स की टीम अप लेकिन आखडी ओबर में पांच छक्के लगाकर रिंकु सिंग ने पूरा गेम ही बदल दिया गुजरात टैटन्स के कप्तान हर्दिक पंडिया पिछले मैच में नहीं खेले थे और इसलिए अभिनो मनोहर को जगह मिली थी लेकिन इस मैच में हर्दिक पंडिया के खेलने क पूरी संभावना रहने वाली है हम अब अगर आपके लिए फेंटासी प्लेइंग 11 की बात करें तो यहाँ कुछ ऐसी होनी चाहिए विकेट कीपर में आप रिधिमान साहा और प्रभ सिमरन सिंग को रखिए हम अगर आपके फेंटासी टीम के कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो पंजाब किंग्स अगर पहले बल्ले बाजी करेगी तो आप शिखर धवन को अपना कप्तान बनाईए वहीं शुभमन गिल को अपना वाइस कैप्टन अगर गुजरात टैटन्स पहले बैटिंग करती है तो आप शुभमन गिल को अपना कप्तान बनाईए वहीं अरशदीप सिंग को अपना वाइस कैप्टन पंजाब किंग्स और गुजरात टैटन्स के बीच होने वाले आज के इस मैच के लिए हमारी ओर से फेंटासी टिप्स यहा है कि यह दोनों टीमें अपना पिछला मैच हार कर आई है और दोनों टीम जीतने को देख रही है आप हैरान होंगे कि हमने इस फेंटासी टीम में राशिद खान को क्यों नहीं रखा है तो इसमें हैरानी जैसी कोई बात नहीं है अगर आप स्मॉल लीग खेलते हैं और गुजरात टाइटन्स चेज करती है तो आप दिमान साहा को हटा कर राशिद खान को अपने टीम में शामिल कर सकते हैं वह ग्रैंड लीग के लिए इस मैच में उतना इंपक्टफुल सावित नहीं होने वाले हैं फिर भी अगर आपको राशिद खान को अपने ग्रैंड लीग में लेना ही है तो आप उस समय लेना जब गुजरात टाइटन्स दूसरी पाड़ी में गेंदबाजी करें लेकिन फिर हटाना किसको है यह बात हम आपको टाउस के बाद अपने टेलिग्राम चैनल पर बताएंगे जब गुजरात चेज करेगी तो डेविड मिलर टरंप प्लेयर बन सकते हैं वहीं अगर पंजाब किंग स्टेज करेगी तो शाहरुक खान मोर्चा संभालने वाले हैं अगर गुजरात टैटन्स के टीम में कप्तान हर्दिक पंडिया की वापसी होती है तो उन्हें भी अपने फेंटासी 11 में जगह देना होगा कुल मिला कर देखा जाए तो यह एक टाइट गेम होने वाला है जो चेंजस हमने आपको अभी बताया है वह प्लेइंग 11 अनौन्स होने के बाद टॉस के अनुसार किया जाएगा जो फाइनल टीम होगी वह हम आपको अपने टेलिग्राम चैनल बेजोर क्रिकेट पड़ देंगे तो अब आप अपनी टीम बनाईए और जीत का अनंद लीजिए बेस्ट आफ लक टु यू आल साथ ही जरूरी सजेशन इनफॉर्मेशन और फाइनल टीम के लिए आप हमारे टेलिग्राम चैनल बेजोर क्रिकेट से भी जुड़िये लिंक नीचे डिस्क्रिप्टन में दिया हुआ है यह वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और उनका भी टाइम बचाईए 30-30 मिनट के फंटासी वीडियो देखकर अपना टाइम बरबाद मत कीजिए क्योंकि यहाँ पर हम सिर्फ 5-6 मिनट के वीडियो में ही आपको पूरी जानकारी दे देते हैं वो भी एक परफेक्ट टीम के साथ थाइंक यू सो मच